hello friends, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि जब किसी भी व्यक्ति के अगेंस्ट कोई स्टेट केस हो जाता है, यानी किसी भी व्यक्ति के अगेंस्ट एफआईआर हो जाती है और एफआईआर होने के बाद उस व्यक्ति को या तो थाने जा करके या फिर कोर्ट जा करके अपनी बेल करानी होती है, क्योंकि अगर वो व्यक्ति अपनी बेल नहीं कराएगा तो पुलिस उसको अरेस्ट करके जेल में डाल देगी। तो ऐसे में जिस व्यक्ति के अगेंस्ट भी एफआईआर हुई है और उस व्यक्ति के वारंट हो गए हैं तो उस व्यक्ति को कोर्ट में या फिर थाने में bail bond दे करके अपने आप को बेल पर रिलीज कराना होता है। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम समझेंगे कि जब हम कोर्ट में bail bond देते हैं तो उस फॉर्म को हम कैसे फिल करते हैं, क्या-क्या चीजें उस फॉर्म में हमें डालनी होती है, क्या-क्या डिटेल्स हमें एक्यूज की और जो उस व्यक्ति का surety बनता है उसकी देनी होती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, ये फॉर्म होता है जिसको हम bail bond बोलते हैं। इस फॉर्म को फिल करके ही हमें कोर्ट में देना होता है। ये फॉर्म ही bail bond होता है। इस साइड इसमें bail bond की डिटेल्स होती है और दूसरी साइड इसमें एफिडेविट होता है जो व्यक्ति surety बनता है, यानी जो व्यक्ति एक्यूज्ड के फेवर में surety बन रहा है उस व्यक्ति का ये एफिडेविट होता है। तो दोस्तों चलिए हम समझते हैं कि bail bond में क्या-क्या हमें फिल करना होता है। सबसे पहले हम देखते हैं दोस्तों कि इन द ऑनरेबल कोर्ट, यानी कि जिस कोर्ट में भी उस एक्यूज्ड का मैटर चल रहा है या जिस कोर्ट से उस एक्यूज्ड को बेल लेनी होती है वहां पर हम जज साहब का नाम लिखते हैं। दोस्तों इस वीडियो में ये सारी चीजें मैंने एग्जाम्पल के लिए फिल की है, इसमें कोई भी रियलिटी नहीं है, ये सिर्फ मैंने आपको समझाने के लिए एग्जाम्पल के तौर पर लिया है। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे ऊपर हमारे जज साहब का नाम आ जाता है। जिस भी कोर्ट में आप अपना bail bond दे रहे हैं और जिस भी स्टेट की कोर्ट में आप अपना bail bond दे रहे हैं, यहाँ पर उस कोर्ट की डिटेल आ जाएगी, साथ में स्टेट भी आ जाएगा जिस भी स्टेट में आप अपना bail bond दे रहे हैं। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों जिस भी पुलिस स्टेशन से आपकी एफआईआर हुई है वो पुलिस स्टेशन आ जाएगा। आपके मैटर में जो भी नेक्स्ट डेट होगी वो यहाँ पर आ जाएगी। जो भी सेक्शंस आपके ऊपर लगाए गए हैं वो सेक्शंस यहाँ पर लिखे जाएंगे। साथ ही अगर किसी ऐसे व्यक्ति के लिए हम bail bond दे रहे हैं जो व्यक्ति जेल में है, तो उस व्यक्ति को जिस दिन अरेस्ट करके जेल में डाला गया था वो डेट यहाँ पर आ जाएगी। लेकिन अगर व्यक्ति जेल में नहीं है, पहले ही उसके लिए बॉन्ड दे रहे हैं, तो यहाँ पर हम एनए कर देंगे। यहाँ पर दोस्तों हमारा एफआईआर नंबर आ जाएगा, जो भी एफआईआर नंबर होता है वो यहाँ पर हम लिखेंगे। उसके बाद में दोस्तों सबसे पहले उस व्यक्ति की डिटेल आएगी जिस व्यक्ति के अगेंस्ट मुकदमा दर्ज हुआ है या फिर जिस व्यक्ति के अगेंस्ट एफआईआर दर्ज की गई है। आई, यहाँ पर उस व्यक्ति का नाम आएगा जिसके अगेंस्ट एफआईआर है। सन ऑफ आ जाएगा जिसके भी वो सन ऑफ है। यहाँ पर उस व्यक्ति का रेजिडेंस आ जाएगा।
Have been arrested और detained without warrant by the officer in charge of, जिस भी पुलिस स्टेशन में उसकी एफआईआर लॉन्च हुई है, जहां के इंचार्ज ने उसको अरेस्ट किया है, वो यहाँ पर आ जाएगा, पुलिस स्टेशन का नाम यहाँ पर आएगा। For having been brought before this honourable court charge with the offence of, यानी कि उस व्यक्ति के ऊपर जो जो भी चार्ज लगाए गए हैं वो हमें यहाँ पर लिखने होंगे। उसके बाद में and required to give surety for my attendance before such officer of court on condition that I shall attend such officer or court on every date on which my investigation or trial is held with regard to such charge and in charge, and in case of my making default herein myself forfeit to government the sum of rupees. दोस्तों यहाँ पर स्टार्टिंग में हम जीरो जीरो करके ऐसे लिख देते हैं क्योंकि कितने के surety बॉन्ड देने हैं वो हमें कोर्ट बताती है और कोर्ट के बताने के बाद हम अमाउंट फिल कर देते हैं। स्टार्टिंग में हम ऐसे ही जीरो जीरो करके देते हैं। यहाँ पे आपका प्लेस आ जाएगा, डेट आ जाएगी और यहाँ पर सिग्नेचर आ जाएंगे, जो भी एक्यूज्ड होगा उसके यहाँ पर सिग्नेचर आ जाएंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट जो होगा वो उस व्यक्ति की डिटेल आएगी जो व्यक्ति इस एक्यूज्ड के लिए surety बना है। जैसे कि अगर यहाँ पर ये नाम हमने सिर्फ एग्जाम्पल के लिए लिया है, यहाँ पर आएगा आई, जो भी व्यक्ति surety बना होगा उसका नाम आ जाएगा, सन ऑफ आ जाएगा, यहाँ पर उसका रेजिडेंस आ जाएगा। Hereby declared myself for the above said Shri, ये बता रहा है कि यहाँ पर ये किसके लिए surety बॉन्ड दे रहा है, तो यहाँ पर एक्यूज का नाम आएगा। That he shall attend the officer in charge of, यानी कि यहाँ पर उस थाने का नाम आएगा जिस थाने में एक्यूज की एफआईआर हुई है, और यहाँ पर पुलिस स्टेशन और द कोर्ट ऑफ, जिस कोर्ट में केस चल रहा है यहाँ पर उस कोर्ट के जज साहब का नाम आ जाएगा। यहाँ पर ये ओथ ले रहा है कि every day on which any investigation in charge is made or any trial on such charge is held that he shall be and reappear before such officer or court for the purpose of such investigation to answer the charge against him, यानी कि उसके अगेंस्ट जो भी चार्ज लगाए गए हैं जब भी उसको इन्वेस्टिगेशन के लिए कोर्ट में या फिर थाने में बुलाया जाएगा तो ये बंदा उसको लेकर के थाने में पहुंचेगा और ये बंदा जो एक्यूज्ड है वो खुद भी थाने में जाकर के इन्वेस्टिगेशन को ज्वाइन करेगा। In the case for his making default I have bind myself to forfeit to government the sum of rupees यह, यानी कि जो व्यक्ति surety बना हुआ है उसको अपनी तरफ से कुछ या तो एफडी या फिर उसकी प्रॉपर्टी या फिर उसकी गाड़ी, उसके documents कोर्ट को देने होते हैं। तो यहाँ पर ये, ये डिक्लेयर कर रहा है कि अगर किसी भी रीजन से एक्यूज्ड डिफॉल्टर पाया जाता है तो उसके द्वारा जो भी अमाउंट कोर्ट में surety के लिए दिया जाता है कोर्ट उसको फॉरफिट कर सकती है। यहाँ पर जिस दिन ये bail bond दिया जा रहा है कोर्ट में वो डेट आ जाएगी और यहाँ पर सिग्नेचर आ जाएंगे मोहनलाल के, जो भी व्यक्ति surety बना हुआ है, और यहाँ पर दो व्यक्तियों के सिग्नेचर आ जाएंगे, या फिर अगर कोर्ट में दे रहे हैं तो जो आपके एडवोकेट होते हैं उसके सिग्नेचर यहाँ पर आ जाते हैं, वो विटनेस बन करके आपको कोर्ट में प्रोड्यूस कर देता है।
अब दोस्तों यहाँ पर ये एफिडेविट होता है, जो surety बना हुआ है उस व्यक्ति का ये एफिडेविट होता है जिसमें वो ओथ लेता है। यहाँ पर सबसे पहले आई में हम जो surety है उसका नाम आ जाएगा, सन ऑफ आ जाएगा, अगर वो कोई फीमेल है तो वो वाइफ ऑफ या डॉटर ऑफ आ जाएगी, उसकी एज आ जाएगी, रेजिडेंस आ जाएगा जहां का भी वो व्यक्ति रहने वाला है। यहाँ पर जो डिपोनेंट है जिसका हम ये एफिडेविट दे रहे हैं, जो surety बन रहा है, उसका यहाँ पर या तो राशन कार्ड का नंबर लिखेंगे या फिर जो इलेक्शन कार्ड यानी वोटर आईडी जिससे हम वोट डालते हैं वो कार्ड होता है, या फिर आधार कार्ड, उसका हम यहाँ पर नंबर लिख देंगे। साथ में हम सेकंड पॉइंट में ये बताएंगे द एक्यूज्ड इज, एक्यूज्ड का और surety का आपस में रिलेशन क्या है। दोस्तों यहाँ पर ये मैंने अंकल यानी कि मामा लिखा है, यहाँ पर कोई भी रिलेशन हो सकता है, फ्रेंड हो सकता है, फादर हो सकता है, सन हो सकता है, डॉटर हो सकता है, सकती है, वाइफ हो सकती है, तो जो भी रिलेशन होता है वो आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। यहाँ पर हम जो डिपोनेंट है, जो ये शपथ पत्र दे रहा है, surety है, उसका वर्किंग लिखेंगे कि वो क्या काम करता है। ये मैंने यहाँ पर लाइन इंचार्ज डाला है। यहाँ पर जब आप surety bond court में दो तो जो surety बनता है वो जो भी काम करता है उसकी यहाँ पर डिटेल लिखी जाती है और यहाँ पर ये बताया जाता है कि वो कितने पैसे हर महीने कमाता है। फोर्थ पॉइंट में हमें ये बताना होता है कि जो डिपोनेंट है उसकी जो घर में सामान है उसका टोटल वैल्यू कितनी है। यहाँ मैंने एक लाख लिखी है, ये आप अपने अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर ये बताया गया है कि जो डिपोनेंट है उस व्यक्ति के पास कोई इमूवेबल प्रॉपर्टी है तो फिर उसका नंबर, उसकी मेजरिंग, वो क्या क्या वैल्यू है उसकी, वो सारी चीज यहाँ पर मेंशन करनी होती है। सिक्स पॉइंट में the deponent undertakes to produce the accused before the honourable court on every date of hearing. यहाँ पर डिपोनेंट ये कह रहा है कि वो एक्यूज्ड को कोर्ट में हर एक डेट पर प्रोड्यूस करेगा। That I have an F D R. दोस्तों यहाँ पर मैंने पहले ही आपको बताया कि कोर्ट में कोई भी एफडी या फिर गाड़ी के पेपर या फिर प्रॉपर्टी के पेपर आपको रखने होते हैं, तो यहाँ पर हमने इस बंदे की एफडीआर रखी है, जो कि एफडीआर का एक नंबर होता है वो यहाँ पर मेंशन करना होता है। एफडीआर कहीं की है, बैंक की है, पोस्ट ऑफिस की है, जहां की भी है। ये मैंने पोस्ट ऑफिस की यहाँ पर लिखी है और उसमें कितने पैसों की है, वो कितने हजार रुपए की है, यहाँ पर हमने टोटल अमाउंट लिखा है जितने हजार रुपए की वो एफडीआर है हमारी। दोस्तों एट पॉइंट में यहाँ पर अगर डिपोनेंट के पास कोई व्हीकल है तो यहाँ पर उसकी डिटेल दी जाती है। यहाँ पर हमारे डिपोनेंट के पास कोई व्हीकल नहीं है तो मैंने एनए कर दिया है, यानी कि क्रॉस क्रॉस कर दिया है। अब यहाँ पर वेरिफिकेशन आ जाएगा, जिस भी डेट में ये एफिडेविट या फिर bail bond हम कोर्ट में दे रहे हैं वो डेट यहाँ पर आ जाएगी, ईयर आ जाएगा और इसमें डिपोनेंट ये बता रहा है कि उसने जो भी ऊपर इंफॉर्मेशन दी है वो सब ट्रू है, उसमें कुछ भी उसने कंसील नहीं किया है और उसने अपने होशो हवास में ये सारी डिटेल दी है।
इसके बाद में दोस्तों जो surety है उसके दो सिग्नेचर, एक सिग्नेचर यहाँ पर आएंगे और एक सिग्नेचर यहाँ पर आएंगे, यानी कि यहाँ और यहाँ दोनों जगह उसको सिग्नेचर करने होते हैं। ये हमारा surety का एफिडेविट कंप्लीट हो गया। इसके साथ में जो surety बनेगा उसकी आईडी लगेगी, साथ में जो एफडीआर है उसकी कॉपी लगेगी और ये सारे रेडी करके हम कोर्ट में file कर देंगे। तो दोस्तों आज आपने जाना कि किसी भी कोर्ट में हम bail bond कैसे प्रोड्यूस करते हैं और कैसे bail bond को रेडी किया जाता है। I hope आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। Thank you दोस्तों।